Hello guys, welcome to Pro Talk YouTube channel. Friends, आज का जो वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, इस वीडियो में मैं ऐसे listing को ग्रोथ करने के बारे में बात करूँगा, ऐसे listing जिसके ऑर्डर्स आपको वीकली वन टू वन टू इस तरह करके आपको वीकली उसके ऑर्डर्स मिल रहे हैं और आप चाहते हो कि उस listing को हम और ज़्यादा उसकी सेल रैंक अच्छी करें और ज़्यादा से ज़्यादा उस listing से ऑर्डर्स लाएँ। तो ऐसा क्या एनालिसिस और एडिटिंग आप उस listing में कर सकते हो जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्डर मिले, ये आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो इसके लिए हम एक रैंडम listing लेंगे जिसकी रैंक थोड़ी कम हो ताकि हम उससे रिलेट कर सकें और अपनी listing में वो सब कुछ अप्लाई कर सकें। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख रहे हो मैंने पूरी प्रेस सर्च किया है और बहुत सी listing मेरे सामने आ रही है, स्पॉन्सर्ड भी आ रही है और रिव्यूज़ वाले भी आ रहे हैं। तो एक मैं यहाँ पर listing ले रहा हूँ जिसमें रिव्यूज़ नहीं है और इस listing से हम लोग देखेंगे कि कैसे, अगर अभी आप एज्यूम कर लीजिए कि ये listing आपकी है और कैसे आप इस listing को अपने जो रैंक है उसे अच्छे कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे पहले तो हम अप, हमारी जो भी listing है उसका हम बेसिक एनालिसिस करेंगे अदर्स listing के साथ जो टॉप रैंक कर रही है, जिसकी रैंकिंग वन टू इस तरह की रैंकिंग है, उसके साथ एनालाइज करेंगे कि हमारी listing कैसी है, हमारी listing के जो बेसिक स्ट्रक्चर है वो सही है या नहीं है, तो हम उस listing से देखकर सीखेंगे। सेकेंड स्टेप में दोस्तों हम ये करने वाले हैं कि हम जो भी टॉप रैंक पे लिस्ट है प्रोडक्ट, उनके जो कीवर्ड्स हैं वो किस कीवर्ड्स पे रैंक कर रहे हैं वो हम कीवर्ड्स एनालाइज करने वाले हैं और उस कीवर्ड्स को हम लोग अपने listing में ऐड करने वाले हैं। और थर्ड स्टेज में दोस्तों हम बात करेंगे एडवर्टीजमेंट के ऊपर कि एडवर्टीजमेंट करने से हमें कितना बेनिफिट हो सकता है और एडवर्टीजमेंट हमें कैसे करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं ये जो listing है, सबसे पहले तो मैं इसका रैंक चेक करता हूँ कि इसकी रैंकिंग क्या है। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसकी जो रैंक है वो अपने रोटी मेकर्स में 288 रैंक्स पे आ रहा है। तो आप एज्यूम कर सकते हैं कि आपका ये प्रोडक्ट है ये 288 है, इसे आपको टॉप 100 के अंडर लाना है ताकि आपकी जो ऑर्डर्स हैं वो बढ़े। जब आपका रैंक कम होगा, जितना रैंक कम आपका रैंक होगा प्रोडक्ट्स का, उतना ज़्यादा चांसेस है वो सर्च रिजल्ट पर पहले आएंगे और उतना ज़्यादा ही आपको ऑर्डर्स मिलना शुरू होंगे। तो फ्रेंड्स, अगर मैं इस कैटेगरी पे सबसे पहले क्लिक करता हूँ और देखते हैं कि इस कैटेगरी में जो फर्स्ट पेज पर रैंक कर रहे हैं वो प्रोडक्ट्स कौन से हैं, तो देख सकते हैं यहाँ पर बहुत से प्रोडक्ट्स आ गए हैं और सिमिलर जो प्रोडक्ट्स है हमारा एक नंबर पे ही रैंक कर रहा है। तो जो एक नंबर में रैंक कर रहा है दोस्तों उसे हम ओपन कर लेते हैं। तो इसे हमने ओपन कर लिया और एक तरफ हम अपना जो listing है, हमारी जो listing है, इसे हम ओपन कर लेते हैं। तो पहले तो हम लोग अपना फर्स्ट स्टेप जो है हमारा फर्स्ट स्टेज आ, उसके ऊपर काम करेंगे कि हम बेसिक स्ट्रक्चर देखेंगे अपनी listing की और जो टॉप पेज पर जो फर्स्ट रैंक है जिस listing की आ, उसका बेसिक स्ट्रक्चर देखेंगे और अगर हमारी listing में कुछ गलती है तो उसे हम लोग ठीक कर लेंगे या उसकी listing में कुछ गलती है और वो हम लोग फिर ठीक करेंगे। तो दोस्तों ये रहा हमारी, ये जो रहा फर्स्ट पेज वाली listing, इसे हमने पेज वन पे मैंने जो है वो ओपन कर लिया है और एक तरफ हम अपनी listing को ओपन कर लेते हैं। तो ये दोनों listing अब हमारे सामने है।
बाकी का मैं कट कर लेता हूँ ताकि हमें आसानी हो। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले तो इसका जो ब्रांड नेम है वो ब्रांड, तो आपका अगर ब्रांड नेम नहीं है तो जी टी I N जरूर ले ले और अपने ब्रांड नेम से सेल करें। अगर इस listing की मैं बात करूँ तो यहाँ पर ये जो listing है जेनरिक नेम से सेल हो रहा है, तो जेनरिक में आपका कंपटीशन भी बढ़ता है, साथ ही आपकी जो का जो कस्टमर ट्रस्ट है वो बहुत कम हो जाता है। तो यहाँ पर आप अपनी listing पे जरूर जी टी I N लेकर, आपके पास ट्रेडमार्क नहीं है तो जी टी I N लेके आप यहाँ पर ब्रांड नेम जरूर ऐड कर लें। अब दोस्तों यहाँ पर बात करें तो ये देख सकते हैं Amazon फुलफिलमेंट है, तो फुलफिल्ड बाय Amazon है, तो जाहिर है इसकी विजिबिलिटी बढ़ेगी क्योंकि एफ बी ए वाले जो प्रोडक्ट्स होते हैं उसकी विजिबिलिटी ज़्यादा होती है as compare to self deliver या आप इजी शिप कर रहे हो। तो यहाँ पर फुलफिलमेंट बाय अगर आप Amazon कर सकते हो तो आपको ज़रूर करना चाहिए ताकि आपकी जो प्रोडक्ट है उसकी विजिबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। अब दोस्तों आते हैं टाइटल के ऊपर, तो टाइटल यहाँ पर देख सकते हैं बढ़िया सा है, बहुत सारे कीवर्ड्स इस टाइटल में यूज किए गए हैं। तो आप अपनी listing में देखिए कि आपने अपनी listing में टाइटल में कीवर्ड्स यूज किए हैं या नहीं किए। जैसे कि इस listing में मैं बात करूं तो बहुत अच्छे इसमें भी कीवर्ड्स यूज किए हैं, मुझे तो लगता है सेम एग्जैक्ट यही कॉपी करके यहाँ पर आप देख सकते हैं पेस्ट कर दिया गया है। सिर्फ यहाँ पर ब्रांड नेम चेंज है, जैसे यहाँ पर जेनरिक है और यहाँ पर इनका ब्रांड नेम है, तो ब्रांड नेम आपको किसी का यूज नहीं करना है। तो टाइटल में आपको अच्छे से देख लेना है कि कीवर्ड्स हमारा हमारा ऐड है या नहीं। जैसे देख सकते हैं रोटी प्रेस यहाँ एक कीवर्ड है, चपाती मेकर यहाँ पर कीवर्ड्स है, खाकरा ये भी कीवर्ड है, सब यहाँ पर कीवर्ड ही ऐड करके टाइटल पूरा बनाया गया हुआ है। अब दोस्तों यहाँ पर आप नीचे आए बुलेट पॉइंट्स पर, तो एटलीस्ट फाइव बुलेट पॉइंट्स आपके पास होने चाहिए। तो देख सकते हैं हमारी listing में भी फाइव बुलेट पॉइंट्स हैं और यहाँ पर देख सकते हैं जो एक नंबर में रैंक कर रहा है वन नंबर पे वो भी फाइव बुलेट पॉइंट्स है। तो यहाँ तक तो हमारा स्ट्रक्चर सही है, मैं बिल्कुल ही कॉपी करके सेलर ने यहाँ पर पेस्ट कर दिया है। अब दोस्तों हम नीचे की ओर स्क्रॉल करते हैं और आते हैं अपने डिस्क्रिप्शन के सेक्शन में। तो यहाँ पर देख सकते हैं प्रोडक्ट का पूरा डिटेल अच्छे से यहाँ पर दिया हुआ है, हमारा दिया हुआ है और यहाँ पर जाहिर है जो एक नंबर में रैंक कर रहे हैं उनका भी दिया हुआ ही है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन यहाँ पर सेलर ने जो एक नंबर में रैंक कर रहे हैं उन्होंने ए प्लस कंटेंट बिल्कुल ही यूज ही नहीं किया है। तो आप यहाँ पर अपनी listing में ये ठीक कर सकते हो, ए प्लस कंटेंट ऐड कर सकते हो। अब ए प्लस कंटेंट कैसे ऐड करते हैं अपने प्रोडक्ट्स पर, इसका ऑलरेडी वीडियो बना हुआ है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जरूर देख लें उसे। तो आप अगर ए प्लस कंटेंट भी डाल देते हो तो आपकी जो listing है वो वन नंबर में जो रैंक कर रहा है उससे तो अच्छी हो ही जाएगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमने बेसिक लेवल पर अपनी listing को सही कर लिया है। अब दोस्तों आते हैं सेकंड स्टेप पर, जहां पर हम देखेंगे कि कीवर्ड्स के ऊपर कि क्या कीवर्ड्स जो है वो इस listing को रैंक करवा रहे हैं, जो फर्स्ट नंबर पर रैंक हो रहा है। देख सकते हैं इसकी रैंकिंग वन है। तो कौन से कीवर्ड्स है जो इसको हेल्प कर रहे हैं रैंक करने में। तो कीवर्ड्स का एनालिसिस करने के लिए मैंने आपको पहले ही बताया है, हीलियम टेन टूल यूज कर सकते हैं आप। प्रोडक्ट इससे हीलियम टेन, टेन जो टूल है इसे आप बिल्कुल ही फ्री में यूज कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जिसमें मैंने आपको हीलियम टेन के बारे में बताया है। तो यहाँ पर ये एक्सटेंशन जो है ये प्रोडक्ट का रैंक बताता है और साथ ही यहाँ आप देख सकते हैं कीवर्ड्स बताएगा। तो कीवर्ड्स पे अगर आप क्लिक करोगे तो ये किस प्रोडक्ट्स, ये प्रोडक्ट किस कीवर्ड्स पर रैंक कर रहा है वो आपको बिल्कुल ही एग्जैक्ट पता चल जाएगा। बहुत सारे कीवर्ड्स आपको यहाँ पर हीलियम 10 दे देगा, जो जिससे आपको पता चल जाएगा कि ये प्रोडक्ट किन कीवर्ड्स पर रैंक कर रहा है। तो ये आपको जो सर्च करने में कुछ टाइम लगाता है, तो जैसे कीवर्ड सर्च करता है मैं वीडियो स्टार्ट करता हूँ। तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर हीलियम 10 ने हमें बिल्कुल ही कीवर्ड्स दे दिया है कि कौन से कीवर्ड्स पर ये listing जो है हमारी रैंक कर रही है। ये वो listing है जो 1 नंबर पर रैंक कर रही थी। तो ये देखिए यहाँ कीवर्ड्स क्या है, चपाती मेकर प्रेस, ये सारे कीवर्ड्स हैं। ये देख सकते हैं पूरी प्रेस स्टेनलेस स्टील, ये सारे कीवर्ड्स के ऊपर यहाँ पर रैंक कर रहा है। इसकी सर्च वॉल्यूम क्या है मंथली इस कीवर्ड की, ये भी आपको दे रहा है। तो ये सारे कीवर्ड्स को आप अपने listing में ज़रूर ऐड कर सकते हैं। इस कीवर्ड्स को आप अपने listing में ऐड कीजिए। अपने अपने जो listing में कीवर्ड्स कहाँ ऐड करते हैं इसका ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया है, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस वीडियो को जरूर देखिए। और आप अपने टाइटल में भी इस कीवर्ड्स को यूज कर सकते हैं। बहुत बड़े-बड़े जो फेज वाले कीवर्ड्स हैं, जैसे देख सकते हैं chapati maker, press, machine, electric. आपका इलेक्ट्रिक तो नहीं है बट हाँ मशीन तक आप यूज कर सकते हो। और ये सारे कीवर्ड्स को आप अपने listing में यूज कीजिए, इससे आपकी रैंकिंग जो है वो बढ़िया होने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो हीलियम 10 को जरूर इंस्टॉल कर लीजिए, फ्री में आप यूज कर सकते हैं। पर डे 3 सर्च हमें फ्री में मिलता है, एक ईमेल एड्रेस पे आप जितने ईमेल एड्रेस बना सकते हो। तो इससे आपको कीवर्ड्स का आइडिया बिल्कुल लग जाएगा। अब दोस्तों बात करें स्टेप थर्ड में हम आते हैं एडवर्टीजमेंट के ऊपर। तो दोस्तों आपको एडवर्टीजमेंट तो करना ही चाहिए। एडवर्टीजमेंट अगर आप करते हो अपने प्रोडक्ट्स की तो आपका टॉप पेज पे प्रोडक्ट ज़रूर आएगा, उसकी विजिबिलिटी बढ़ेगी। यहाँ पर देख सकते हैं अगर मैं पूरी प्रेस यहाँ पर सर्च करता हूँ तो यहाँ पर आपको एडवर्टीजमेंट वाले प्रोडक्ट्स दिख जाएंगे जो एडवर्टीजमेंट कर रहे हैं अपने प्रोडक्ट्स के ऊपर। तो यहाँ पर देखिए बहुत से प्रोडक्ट्स हैं जो अपने यहाँ पर एडवर्टीजमेंट कर रहे हैं। तो ये सारे प्रोडक्ट्स एडवर्टीजमेंट करते हैं तो उनका क्या होता है कि listing ऊपर आता है और ऊपर आने से उनकी विजिबिलिटी बढ़ती है। आप कुछ टाइम के लिए एडवर्टीजमेंट अपने प्रोडक्ट्स पर रन करते रहें और रेगुलर करते रहेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा, ताकि आपकी प्रोडक्ट की विजिबिलिटी जो है वो बनती बनी रहे। क्योंकि दोस्तों आप जब प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं Amazon पे बहुत से सेलर है जो सेम प्रोडक्ट को सेल कर रहे हैं, तो आप अगर ऐड चलाते हो तो आपकी विजिबिलिटी बढ़ती है। तो ऑटोमेट पहले ऐड ट्राई करें, ऑटोमेट ऐड से आपको कीवर्ड्स का आइडिया पता चल जाएगा कि कौन से कीवर्ड्स पर सेल आती है, कौन से कीवर्ड्स पर इस प्रोडक्ट पर सेल नहीं आती है। उसके बाद आप स्विच कर सकते हो मैनुअल ऐड पर और फिर मैनुअल ऐड रन कर करके अपने प्रोडक्ट की विजिबिलिटी अच्छी कर सकते हो और ऑर्डर भी अच्छे गेन कर सकते हो। तो thank you for watching this video दोस्तों, और इस ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दे। साथ ही आप इस वीडियो से रिलेटेड कुछ डाउट रह गया हो तो कमेंट करें, मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा। साथ ही आप इन फ्यूचर कौन से टॉपिक्स पर वीडियो चाहते हो कमेंट करके ज़रूर बताएं, आने वाले वीडियोज़ में उन टॉपिक के ऊपर ज़रूर लेकर आऊँगा। Thank you for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।